Hallelujah, praise the Lord. Okay, हम जाएँगे जो पिछले हफ्ते हम इस वचन की ध्यान किए हैं, बहुत आशीष को हमने प्राप्त किया है और वही वचन की ओर हम बढ़ेंगे। परमेश्वर तुम्हें आशीर्वाद करे। हालेलुया। बाइबल में लिखा है, प्रकाशित वाक्य पहला अध्याय आठवां वचन। प्रकाशित वाक्य पहला अध्याय आठवां वचन। प्रभु परमेश्वर वो जो है और जो था और जो आने वाला है, जो सर्वशक्तिमान है, ये कहता है कि मैं ही अल्फा और ओमेगा। हालेलुया। प्रभु परमेश्वर वो जो है और जो था, बोलो वो जो था, जो आने वाला है, जो सर्वशक्तिमान है, ये कहता है कि मैं ही अल्फा और ओमेगा हूँ। ताली बजाकर यीशु को धन्यवाद दीजिए। आमीन। उसमें ही प्रकाशित वाक्य एक बार ये सत्रह, एक बार ये सत्रह, प्रकाशित वाक्य एक बार ये सत्रह। आमीन। जब मैंने उसे देखा तो उसके पैरों पर मुर्दा सा गिर पड़ा और उसने मुझ पर अपना महिमा हाथ रखकर यह कहा कि मत डर, मैं प्रथम और अंतिम और जीवता हूं। हालेलुया। यीशु मसीह कौन है? प्रथम और अंतिम और जीवता है। हालेलुया। परमेश्वर प्रियजनों, यीशु मसीह प्रथम है। हालेलुया। और साथ में और एक वचन भी हम देखने वाले हैं, प्रकाशित वाक्य बाईसवां अध्याय, आ, उसमें तेरह वचन। मैं अल्फा और ओमेगा, पहला, अल्फा मतलब क्या है? पहला। आवाज से बोले अल्फा का मतलब पहला। हमारे वर्णमाला में अगर इंग्लिश में देखें वर्णमाला ये आती है शुरुआत और आखिरी में जो खत्म होते हैं जेड, आमीन, जो अल्फाबेट बोलते हैं, जो वर्णमाला बोलते हैं, उस तरह से आमीन परमेश्वर प्रियजनों, इस ग्रीक लैंग्वेज में अल्फा मतलब वर्णमाला का पहला है, आमीन, ओमेगा मतलब वर्णमाला का अंत है। इसका मतलब प्रभु यीशु कौन है? अल्फा और ओमेगा। आवाज से बोले अल्फा और ओमेगा है, पहला और पिछला, आदि और, आवाज से बोले पहला और पिछला, आदि और अंत है। तो यीशु मसीह कौन है? आवाज से बोले आदि और अंत है वह। हाथ उठाकर बोले वह आदि और अंत है। चिल्लाकर बोले आदि और अंत है। सो अल्फा और ओमेगा मतलब क्या है? आदि और अंत है। बोले आदि और अंत है। इसमें और एक प्रकाशित वाक्य है, हमें इक्कीसवां अध्याय छह ट्वेंटी वन में सिक्स 21 सिक्स रेवलेशन, आमीन। इक्कीसवां अध्याय छह प्रकाशित वाक्य। फिर उसने मुझसे कहा, ये बातें पूरी हो गई हूँ, मैं अल्फा है और ओमेगा, आदि और अंत हो। मैं प्यासे को जीवन की जल के सोते में से सेंत में, मतलब फ्री में पिलाऊंगा। कैसे पिलाऊंगा? आवाज से बोलिए हालेलुया। यहां लिखा है मैं अल्फा और ओमेगा हूं, आदि और अंत हो, मैं प्यासे को जीवन के जल के सोते, जीवन की जल, आवाज से बोले जीवन के जल। यीशु मसीह ने कहा जो मुझ पर विश्वास करेगा उनके हृदय से जीवन का जल निकलेगा। किसकी जल निकलेगा? आवाज से बोले जीवन की जल निकलेगा। यीशु मसीह पर जो विश्वास करते हैं उसके अंदर से जीवन की जल निकलेगा। इसका मतलब आप जिधर जाएंगे बीमारी ठीक हो जाएगा। हालेलुया। और आप जिधर जाएंगे कंगाल भाग जाएगा, क्योंकि आपका जीवन आपका जीवन नहीं, यीशु ने दिया हुआ जीवन है। आप जिधर भी हाथ रखेंगे सारे कंगाल निकल जाएगा, सारे दरिद्र निकल जाएगा। जो काम बन रहा नहीं काम बनेंगे। कितनी बड़ी बीमारी हो यीशु का नाम से ठीक हो जाएगा। हालेलुया। बोले आदि और अंत है वो। इसमें लिखा है देखो अल्फा और ओमेगा। अल्फा मतलब आदि है और ओमेगा मतलब क्या है? वही अंत है। हमारे जीवन का शुरुआत कौन है? अल्फा। बोलिए हमारे जीवन का शुरुआत कौन है? हमारे जीवन का समाप्त कौन है? सबका अल्फा है, ओमेगा है। हालेलुया। यीशु ने मेरा जीवन शुरुआत किया, यीशु मेरे जीवन को स्वर्ग लेकर जाने वाला है। आमीन। सो आदि और अंत है वो अल्फा और ओमेगा है। Praise the Lord. सो परमेश्वर प्रियजनों, यशायाह नबी के पुस्तक में उसमें 48 12 वचन है, 48 12 वचन, डबा शखना तेरा 48 12, चैप्टर 48 वर्स 12। आमीन। हे याकूब, हे मेरे बुलाए हुए इस्राएल, मेरी ओर कान लगाकर सुन, मैं वही हूं, मैं ही आदि और मैं ही अंत हूं। यहां क्या बोल रहा है? मैं ही आदि और मैं ही अंत हूं। Praise God. बोले यीशु आदि है, बोले यीशु अंत है, आवाज से बोले यीशु अंत है। आमीन। और एक वचन पढ़ेंगे यशायाह नबी की पुस्तक 41 में 4, इकतालीस में, यशायाह चैप्टर 41 वर्स 4। आ, कि ने यह काम किया और आदि से पीढ़ियों को बुलाता आया, मैं यहोवा जो सबसे पहला था, है, हा, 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 और अंत के समय रहूंगा, मैं वही हूं। हालेलुया। सबसे पहला यीशु ही था। हालेलुया। आमीन। इसमें लिखा है अंत के समय रहूंगा, मैं वही हूं। हालेलुया। सो यीशु मसीह पहला भी है और अंत भी है। हालेलुया। सो यीशु को ना तो हमें आज लोग बोलते हैं यीशु को शुरुआत है, यीशु को कोई शुरुआत नहीं है। हालेलुया। वो हमेशा के लिए हमेशा था और आगे भी हमेशा के लिए हमेशा ही है।
हालेलुया, हालेलुया। सो इस तरह से हम बाइबल में हम देखते हैं कि यीशु आदि और अंत है, यीशु अल्फा और ओमेगा है, और यीशु आमीन शुरुआत है और यीशु ही समाप्त करता है। Praise God. मेरे परमेश्वर प्रियजनों, हमें प्रभु तुम्हें आशीष करे। यशायाह नबी की पुस्तक में 44 में 60, 44 में 60, चैप्टर 44 वर्स 60। और उसके बचे हुए भाग को लेकर वह एक देवता अर्थात एक मूर्त उसका एक भाग तो वो आग में जलाता है और दूसरे भाग से मांस पकाकर खाता है। वह मांस भूनकर तृप्त फिर तबक थप कर खाता है। हाँ, मैं गर्म हो गया, मैंने आग देखी है। Praise the Lord, hallelujah, आमीन। शकर छह, 44:6 डालना उसमें, 44:6 कुछ गलती हो गया। हाँ, 44:6 डालो। आमीन। 44:6। ओ, यहोवा जो इज़राइल का राजा है, अर्थात सेनाओं का यहोवा जो उसकी छुड़ाने वाला है, वह यूँ कहता है, मैं सबसे पहला हूँ। हालेलुया। और मैं ही अंत तक रहूँगा। हालेलुया। मुझे छोड़ कोई परमेश्वर है ही नहीं है। Praise the Lord, आमीन। वो कह रहा है मुझको छोड़कर कोई परमेश्वर है ही नहीं है। हालेलुया। क्योंकि यहाँ लिखा है सबसे पहला हूँ और मैं ही अंत तक रहूँगा, मुझे छोड़कर कोई परमेश्वर है ही नहीं है इस धरती में। Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. आवाज से बोले हालेलुया। आए इस समय हम फिर एक बार परमेश्वर के वचन पर जाएँगे। हमें प्रकाशित वाक्य है उस 21 में 6 हम देखेंगे। हालेलुया। इसमें लिखा है, फिर उसने मुझसे कहा ये बातें पूरी हो गई, मैं अल्फा और ओमेगा हूँ और आदि और अंत हूँ। Praise God. बोले यीशु आदि और अंत है। आवाज से बोले यीशु आदि और अंत है। आमीन। सो हमें आदि मतलब क्या है? He is a beginner, वही हमारा शुरुआत है। Praise God. उसने सब कुछ शुरुआत किया है और हालेलुया सबका शुरुआत उसी से हुआ है। ओरिजिन हम लोग कहते हैं ओरिजिन, हमें सारे ओरिजिन मतलब सबका शुरुआत उसने किया है, या सबका उत्पत्ति या सबका निर्माण, सबकी निर्माण किससे हुए? अल्फा से हुआ है। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया। सो सबका निर्माण और सबकी शुरुआत यीशु ने किया है। Praise the Lord. जो भी इस दुनिया में दिख रही है सबकी निर्माण उससे हुआ है। मैंने पिछले दो हफ्ते से यही कहा, यही प्रचार किया कि जो भी वस्तु तुम्हें देख रहे हो, या जो भी इंसान तुम देख रहे हो, या जो भी पेड़ तुम देख रहे हो, या जो भी वन पशु देख रहे हो, या जो भी करेले पशु देख रहे हो, या आप जो भी पशु या जो भी जीवन की जल या, आ, जल में जो प्राणियाँ है या जीव जंतु है, ये सब रेंगने वाला जंतु है, ये सब का निर्माण यीशु से हुआ है।
हालेलुया। परमेश्वर प्रियजनों, और जहां से निर्माण हुआ वो उसके साथ अपना संगति रखना जरूरी है। हालेलुया। अगर मच्छी पानी से निर्माण हुआ तो पानी से अपना ताल्लुक रखना जरूरी है। पानी से या जल से अपनी संबंध रखना जरूरी है। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, हमें इस परमेश्वर को हमें हम ध्यान रखना जरूरी है। अगर हम परमेश्वर को ध्यान नहीं रखते हैं या परमेश्वर ने क्या उत्पन्न किया या क्या निर्माण किया, इस विषय को हम समझना जरूरी है। अगर नहीं समझेंगे हम बहुत बड़ी गलती करते हैं। हालेलुया। देखो, जब मच्छी पानी के साथ संबंध रखता है वो जिएगा। Praise the Lord. जब जानवर जो है वो मिट्टी से बनाया गया तो मिट्टी से अपना संबंध रखेंगे या अपने संपर्क रखेंगे तो वो जीवित रहेगा। अगर आप मिट्टी में जीने वाले या धरती में जीने वाले बिल्ली को उठाकर पानी में डालेंगे, आधा घंटा जिएगा, फिर वो मर जाएगा। अगर आप बोलते हो नहीं मच्छी तू बाहर आ जा, थोड़ा दुनिया देखना, अगर मच्छी को बाहर लेकर आए तो मच्छी थोड़ा समय के बाद जान छोड़ देगा। Praise the Lord. सो पानी से जो निर्माण हुआ वो पानी से अपना संबंध रखना जरूरी है। जो मिट्टी से निर्माण हुआ वो मिट्टी के साथ अपना ओरिजिन के साथ, जहां से उसकी उत्पन्न हुआ, जहां से उसकी निर्माण हुआ, उसके साथ वो संबंध रखना जरूरी है। Praise the Lord. और आपके शरीर कहां से निर्माण हुआ है? मिट्टी से निर्माण हुआ है। आपके शरीर किससे निर्माण हुआ है? आवाज से बोले, मेरे शरीर मिट्टी से निर्माण हुआ है। हालेलुया। अगर मैं आपको उठाकर समुद्र में डाल दो तो समुद्र में आप मर जाएंगे। बोल सकते हो एक घंटा जिएंगे अगर अच्छा स्विमिंग करते हो, उसके बाद हे मर जाएंगे, क्योंकि आपका संपर्क मिट्टी में होना चाहिए, क्योंकि आप जो भी खाते हैं वो मिट्टी से खाते हैं। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया। जो भी तुम्हें मिट्टी से मिलता वही तुम खाते हो। चावल कहां से मिलता है? गेहूं कहां से मिलता है? दूध कहां से मिलता है? तेल कहां से मिलता है? सो हर चीज तुम्हें कहां से मिलता है? सो मिट्टी के साथ तुम्हारा संबंध नहीं तो मर जाएंगे आप लोग। हालेलुया। सो हमारे शरीर मिट्टी के साथ संबंध रखना चाहिए, क्योंकि हम मिट्टी से बनाए गए। हालेलुया। सो जहां से तुम्हारे ओरिजिन हुआ है या जहां से तुम्हारी शुरुआत हुआ उसके साथ तुम टिका नहीं रहेंगे तो तुम खत्म हो जाएंगे। Praise the Lord. सो मच्छी अपने पानी के साथ संबंध रखता है, जानवर अपने मिट्टी के साथ संबंध रखता है, और मनुष्य जब मिट्टी से बनाए गए वो भी अपनी मिट्टी के साथ संबंध रखता है। लेकिन प्रभु ने आपको मिट्टी से बनाया, लेकिन याद रखना आप मिट्टी नहीं है, आप आत्मा है। क्योंकि बाइबल में लिखा है पहले परमेश्वर ने आत्मा को बनाया, उस स्वरूप में किसको बनाया? शरीर को बनाया। कैसे बनाया? मिट्टी से बनाया। और प्रभु ने क्या किया? उसके बाद नाक में फूका। क्या किया उसने?
तो इसलिए जब मरते समय लोग कैसे जाते हैं? नाक से जाते हैं, याद रखना। हालेलुया। क्योंकि तुम्हें नाक से अंदर डाला गया और इसलिए तुम नाक से ही बाहर निकलेंगे। हालेलुया। सो आपका आत्मा कौन बनाया? परमेश्वर ने बनाया। आपका शरीर कौन बनाया? परमेश्वर ने बनाया। कहां से बनाया? मिट्टी से बनाया। ओके, सो आपका शरीर जीना है तो मिट्टी की से जो उत्पन्न होती है उसे खाना, क्योंकि उससे तुम्हारे संबंध रखना जरूरी है। लेकिन आपका आत्मा परमेश्वर ने बनाया। इसलिए मैंने एक वचन दिखाया था, आत्मा का पिता है वो। किसका पिता है वो? आवाज से बोले, किसका पिता है? मेरे ख्याल से इब्रानी की पुस्तक में बारह अध्याय में समथिंग कौन सा वचन है बेटा, जल्दी डालना। इब्रानी chapter twelve verse, praise God. वो हमारे आत्मा का पिता है। मिल गया आपके वचन? प्रभु शंदर प्रभु शकेनाथरा माला शंदरा दुरा बखतिया लबा। ध्यान देखना बेटा, इधर किधर देख। आमीन। सो वो हमारी आत्मा का पिता है। इब्रानी चैप्टर ट्वेल्व वर्स आमीन नवा वचन पढ़िए। ओके, शंतरबा। हाँ, आप यहाँ डिस्प्ले कर डाला है, देख सकते हैं। फिर जबकि हमारे शरीर की पिता भी हमारी ताड़ना किया करते, मतलब हमें हमारा शरीर के पिता कौन है? हमारी मम्मी और डैडी है, माँ और पिता है। मतलब हम जब गलती करते हो हमें ताड़ना देते। तो क्या आत्माओं के पिता, सो हमारे आत्माओं के पिता कौन है? आत्मा नहीं लिखा, आत्माओं के पिता। हालेलुया। सो तुम्हारे आत्मा का पिता, आत्माओं के पिता के और भी अधीन ना रहे जिससे जीवित रहे। हालेलुया। सो तुम्हें जीना है तो आत्माओं के पिता यीशु के साथ तुम्हारा संबंध रखना जरूरी है। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया, हालेलुया। तुम्हारा शरीर जीने के लिए तुम्हें मिट्टी से संबंध रखना जरूरी है। मच्छी अपने पानी के साथ संबंध रखना जरूरी है। और इस, इस दुनिया में जितने भी जानवर हैं वो अपने मिट्टी के साथ संबंध रखना जरूरी है। हमारे परमेश्वर प्रिय जनों, अगर वो संबंध नहीं रखता, अगर वहां टिका नहीं रहता तो मर जाता है। उसी तरह अगर आप जीना चाहते हो, अगर आपकी आत्मा जीना चाहते हो तो यीशु से संबंध रखो। हालेलुया। आपका आत्मा जीना है तो किसके साथ संबंध रखना है? नहीं तो क्या हो जाएंगे? ऑलरेडी मरे हैं, और क्या मरना है? जो यीशु को नहीं जानता, वचन में लिखा वो मर चुका है। हेलो हेलो, बाइबल में लिखा है जो यीशु को नहीं जानता है वो ऑलरेडी मर गया है। जब तुम यीशु को जानते हो तुम्हारे आत्मा में जीवन आ गया है। ताली बजाकर यीशु की महिमा करेंगे। हालेलुया, आमीन। समझ रहे हो? मैं फिर एक बार समझाना चाहता हूं। जो पानी से उत्पन्न हुआ वो पानी के साथ या जल के साथ अपने संबंध रखना।
Praise the Lord. जो मिट्टी से निर्माण हुआ है वो मिट्टी के साथ संबंध रखना, क्योंकि मिट्टी से घास निकलती है और वो घास खाकर अपने जीवन बिताना। Hallelujah, hallelujah. जितने भेड़ बकरियां, जितने बैल, जितने घरेलू, जितने पंछियां, जितनी चिड़िया, वो अपने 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 जहां से निर्माण हुआ, जहां से इसके ओरिजिन हुआ, उसके साथ संबंध रखना जरूरी है। उस तरह से आपका शरीर जीना है तो आपको खाना जरूरी है। कितने लोग खाते हो? सवाल क्या पूछना है, खाना ही पड़ेंगे, भूख लगे ना लगे खाना तो पड़ेंगे। हालेलुया। सच में है ना हमें? सो हमको खाना नहीं है तो हम मर जाएंगे। हालेलुया। खाना और पानी, प्रेज गॉड। अनु परमेश्वर प्रियजनों, हमारे शरीर में ये सब जरूरत है, इसलिए हम भूख लगे या ना लगे हम अंदर डलवा देते हैं। डालते कि नहीं डालते हैं? Praise the Lord. परमेश्वर प्रियजनों, हमें इसलिए तुम्हारा शरीर चलते हो और इसलिए तुम फिरते हो, लेकिन अंदर का आत्मा के लिए कोई ध्यान रखता है क्या? तुम शरीर नहीं हो, मर गया मतलब क्या है? अंदर का आत्मा चला गया, शरीर गिर गई। जब तक तुम अंदर हो या जब तक तुम शरीर में हो तब तक तुम्हारा शरीर हाथ हिलेगा, आंख देखेगा, कान सुनेगा। हालेलुया। अगर निकल गए हो तो गए, प्रेज गॉड, शरीर लाश बन जाएंगे या मुर्दा बन जाएंगे। सो परमेश्वर प्रियजनों, वचन में लिखा है जैसा शरीर को खाना देते हो वैसे आत्मा को भी खाना देना है। किसको भी खाना देना है? आत्मा को खाना दे रहे हो आप लोग, इसलिए चर्च में बैठे हैं ना आप लोग, इसलिए मैं आपको खिला रहा हूं ना। अब ये आत्मा खा रहा है कि नहीं खा रहा? ताली बजा के धन्यवाद है। हालेलुया, हालेलुया, आमीन, आमीन। आप लोग एक दिन में चार बार तो खा लेते हो, कुछ लोग रात में भी फ्रिज में खोल के बैठ के खाते हो, प्रेज गॉड। कुछ लोग तो हमेशा मुंह में डालते रहते हैं, मशीन बनते रहते हैं, प्रेज गॉड। क्यों? हमें जीना है तो खाना है, प्रेज गॉड। उस तरह से हमारे अंतर्निहित मनुष्य या अंतर्निहित जो आत्मा है वो जीना है तो हमें यीशु के साथ ताल्लुक रखना है। हालेलुया। उसके वचन सुनना है, आमीन। ध्यान, बाइबल को अध्ययन करना है। बाइबल में लिखा है मनुष्य, यीशु ने कहा, शैतान जब यीशु को परीक्षा लिया तो यीशु ने शैतान से कहा मनुष्य केवल रोटी से नहीं जीता है, क्योंकि परमेश्वर यीशु मसीह जिसकी बात कर रहा है वो आत्मा की बात कर रहा है। हालेलुया। मनुष्य केवल रोटी से नहीं जीता है, प्रभु के वचन से निकलने वाले, मुंह से निकलने हर वचन से मनुष्य जीता है। हालेलुया। आमीन। मुंह से। सो ये सारे जो बाइबल है इसमें आपका आत्मा का भोजन है। हालेलुया। आपका आत्मा का भोजन किसमें है? बाइबल में है। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया, प्रेज गॉड। अगर आपको स्वर्ग जाना है तो आपको इस वचन को पढ़ना जरूरी है, क्योंकि मरने के बाद सच जिंदगी शुरुआत होता है। मरने के बाद कौन सी जिंदगी शुरुआत होता है? सो यह जिंदगी कुछ नहीं है, यह जिंदगी हमें थोड़ा दिन के लिए हम जी रहे हैं, लेकिन मरने के बाद एक तो नरक जाना, नहीं तो स्वर्ग जाना है।
हालेलुया। अगर आपको स्वर्ग जाना है तो यीशु ने कहा, बाइबल में कहा, आपकी आत्मा के लिए कहा, मैं मार्ग हूं, सत्य और जीवन हूं। हालेलुया। यीशु ने कहा मैं अगर मार्ग को तुमने आ गए तो सच्चाई को पा लिया, अगर सच्चाई को पा लिया तुम्हें आनंद काल का जीवन स्वर्ग के राज्य मिल गई। हालेलुया, आमीन। सो शरीर मिट्टी से मिट्टी जाएगा लेकिन आपकी आत्मा नहीं मरेगा। आपका आत्मा दो जगह में जाना है, एक तो नरक, एक तो स्वर्ग। अगर स्वर्ग जाना है तो यीशु ही मार्ग है। हालेलुया। तो इस वचन को आप सुनने से आपके भीतर की जो आत्मा मनुष्य है, जो आपका पिता है, वचन में लिखा है आत्माओं के पिता है, वो कौन है? आवाज से बोले आत्माओं के पिता है वो। हालेलुया। वो पिता से आपका संबंध रखना जरूरी है। अगर आप जीना चाहते हो, अगर ये दुनिया में आप सक्सेस जीना चाहते हो, या आपके दु-, इस दुनिया में आप शांति का जीवन बिताना चाहते हो, तो आत्माओं के पिता के साथ आपका संबंध जरूर जुड़ा के रखना है। हालेलुया, हालेलुया। क्योंकि अंदर की आत्मा अगर ठीक है तो बाहर का शरीर ठीक है, अगर अंदर की आत्मा ठीक नहीं है तो बाहर की शरीर ठीक नहीं है। इसलिए अंदर की आत्मा जो जीवन देने वाला, इसलिए यीशु ने कहा जीवन की जल मेरे पास है। दो चीजें वो बोलता है, जीवन की जल मेरे पास है, और यीशु ने कहा जीवन की रोटी मैं हूं। यीशु ने क्या कहा? जीवन की जल मैं हूं और जीवन की रोटी मैं हूं। हालेलुया। दो है। सो जीवन का जल वो तुम्हें देता है, इसका मतलब हमें तुम्हें कभी प्यास नहीं लगेंगे। मैं ये प्यास नहीं बोल रहा हूं कि आप लोग जो पानी पीते हैं उसकी प्यास नहीं है। हालेलुया। सो एक बार यीशु को पी लिया, आपको आपका आत्मा को निरंतर शांति मिल गई। हालेलुया। अगर आपने यीशु को एक बार मान लिया, अगर आप यीशु को ग्रहण कर लिया, तो आपका प्यास मिट गया। आवाज से बोले मेरे प्यास मिट गई है, मेरा भूख मिट गया है। जैसा शरीर में भूख लगता है, जैसे शरीर में प्यास लगता है, वैसे ही हमारे भीतर का आत्मा भी भूख लगता है। वैसे ही हमारे भीतर की आत्मा भी क्या लगता है? प्यास लगता है। Praise God. दो चीज याद रखिए, हमारा शरीर में जैसा भूख लगता है, हमारे शरीर में जैसा प्यास लगता है, वैसे ही हमारी आत्मा भी क्या लगती है? भूख लगता है, प्यास लगता है। परमेश्वर प्रिय, जैसे लोग बोलते हैं मुझे चैन नहीं है, मुझे शांति नहीं है, इतना पैसा है, इतना सब कुछ है, नाम है, इतना प्रसिद्ध है, इतना सब कुछ है, फिर भी मेरे मन में कैसा एक खालीपन है। बोलते हैं लोग, हालेलुया, मेरे अंदर कैसे तो बेचैन हो रहा है। क्यों? क्योंकि बेचैन को दूर करने वाला या भूख को मिटाने वाला या तुम्हारे भीतरी इंसान को, अंदरूनी इंसान की प्यास को मिटाने वाला एक नाम है, उसका नाम यीशु है। उसका नाम यीशु है। हालेलुया। जोर से ताली बजा के यीशु महिमा करेंगे। हालेलुया। सो याद रखिए, हर चीज वापस अपना जगह में मिलना है।
Praise God. दो किडनी कहां से बनाया गया? मिट्टी से बनाया गया, इसलिए वापिस अपना मिट्टी में ही जाना है। Praise God. आपका हृदय मिट्टी से बनाया गया, इसलिए वो कहां जाएंगे वापिस? मेरे बात समझना, हालेलुया। ये दो आंख देख रहे हैं ना, ये दोनों भी कहां जाएंगे? ये बड़ा बड़ा ढींग मारता है ना मुंह, ये भी कहां जाएंगे? जीभ। जितना तुम्हारे सुंदर है वो सब कहां जाने वाले हैं? गोरा गोरा बोल रहे हो या खाला खाला बोल रहे हो, कुछ भी बोल रहे हो, सबको कहां जाना है? आवाज से बोलिए। सब, ये बाल से लेकर पैर तक सबको वापस अपना ही जगह में लौटना है, क्योंकि वहां से उसकी निर्माण हुआ, वो वापस वहीं जाएगा, इसको कोई रोक नहीं सकता है। Praise the Lord. जहां से तुम बाहर आए हो, इसलिए यीशु ने कहा तुम नंगे आए वापस नंगे ही जाएंगे। हर चीज वापस अपने ही जगह में जाना है। हर वस्तु, फूल हो, पेड़ हो, झाड़ हो, पौधे हो, जानवर हो, रेंगने वाले प-, रेंगने वाले चीज हो, या चिड़िया हो, या पंछिया हो, या जो भी है, वापिस अपना मिट्टी में ही जाना है। फूल देखते समय अच्छा लगता है ना, फिर वापिस क्या होती है? वापिस क्या होता है? शाम होते ही क्या हो जाता है? मुरझा जाता है। वापिस इतना अच्छा दिखने वाला फूल कहां जा रहा है? मिट्टी में। हालेलुया। हर चीज वापिस अपने मिट्टी में, जहां से उसका उत्पन्न हुआ, जहां से उसकी निर्माण हुआ, वापिस वो वहीं जाएगा। हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। मैंने पिछले हफ्ते यह सिखाया कि जो भी चीज आप देख रहे हो, आमीन, इवन ये माइक देख रहे हो, इवन मोबाइल देख रहे हो, इवन प्रोजेक्टर देख रहे हो, एसी देख रहे हो, या तुम्हारे घड़ी हो, या अंगूठी हो, या सोना हो, जो भी तुमने बनाया है, ये सब इंसान को प्रभु ने ज्ञान दिया है, समझ दिया है, बुद्धि दिया है। उसने अपने बुद्धि और ज्ञान से इन्वेंशन किया है, मतलब आविष्कार किया है। इसलिए कहां से आविष्कार किया है? जो भी अब दिख रहे मिट्टी से आया है। जो भी दिख रहे किससे आया है? पंखा कहां से आया है? Praise God. सो इंसान अपने समाज, अपने बुद्धि रखकर ये सबको बना के हमें हमारे हाथ में दिया है, क्योंकि ये सब का निर्माण कहां से हुआ है? इंसान के समझ या प्रभु ने दिया बुद्धि से उसने ये सब बना के रखा है। लेकिन वापिस ये कहां जाने वाला है? हेलो, हम लोग बोलते रद्दी में डालो, नहीं तो बोलते भंगार में डालो। हालेलुया।
क्यों? क्योंकि एक्सपायर हो गया, उसके डेट एक्सपायर हो गई, वापिस वो उधर ही जाना है। Praise the Lord, hallelujah. हर चीज कहां से बनाए गए वहां ही वापस जाने वाला है। हालेलुया। ध्यान से सुनना, इस पर घमंड मत करो, धन और दौलत के ऊपर घमंड मत करो, पैसे पर घमंड मत करो। हर चीज वापस जहां से उसकी निर्माण हुआ वापस वो जाना है, वापस वही जगह पर। आमीन। तुम्हारी गाड़ी में जीवन नहीं है। कितनी बड़ी गाड़ी खरीदे, कितनी बड़ी महल खरीदे, कितनी बड़ी फ्लैट खरीदे, नाम कमाए, पैसे कमाए, अधिकार या सारे पदवी कमाए, कितना भी कमाओ, ये सब वापस मिट्टी में ही जाएगा। हालेलुया। आज लोग अपने घर के ऊपर घमंड करते हैं, गर्व करते हैं, अपने मोबाइल पर घमंड करते हैं, अपने गाड़ी पर घमंड करते हैं, अपने नाम पर घमंड करते हैं, अपने रिश्ते में घमंड करते हैं, लेकिन ये सब मिटने वाली है। Praise the Lord. सोच लीजिए आपको छोटा सा बीमारी आ गई और डॉक्टर बोलता तुम मर जाएंगे, और डॉक्टर से तुम बोलते हो कितना करोड़ चाहिए मैं देता हूं। डॉक्टर बोलेगा करोड़ों में तेरे पास रखना हम क्या करें, ऊपर देखना, तब ऊपर की याद आता है। क्योंकि करोड़ों में जीवन नहीं है, पैसे में जीवन नहीं है, जीवन तो मेरे बाप के नाम में है, यीशु के नाम में है। ताली बजाकर यीशु की महिमा करेंगे। हालेलुया, हालेलुया, जोर से बोले हालेलुया, आमीन। तुम जो कमाते हो इस पर जीवन नहीं है। There is no life at all. Praise God. जीवन तो एक के नाम में है, उसका नाम यीशु है। Praise the Lord. क्योंकि जितना भी चीज है वो वापस अपना ही रूप में जाएंगे। ये सबको रूप दिया गया। इंसान अपने दिमाग लगाकर इसको एक रूप दिया, इसको एक आकार दिया, इसको एक आकार दिया, इसको एक आकार दिया, इसको एक आकार दिया, सबको आकार दिया, लेकिन कुछ भी आकार दिया ओके, लेकिन वापस से वापस अपनी जगह में जाने वाला है। इसमें जीवन नहीं है। हालेलुया। परमेश्वर प्रियजनों, तुम जो भी देख रहे हो किसी में भी जीवन नहीं है। सोच लीजिए मैंने इसको जला दिया, ओके, इस मोबाइल को या इस टैब को मैंने जला दिया। अगर इसको मैंने जला दिया तो ये वापस अपने रूप में चला जाता है। याद रखो, ये वापस अपने आकार में चला जाता है, वापस अपना ढांचा में चला जाता है। कहां से इसको बनाया गया वहां से वो चला जाता है। इसलिए हम लोग बोल, हम लोग बोल रहे हैं क्योंकि बाइबल में लिखा है परमेश्वर ने एक बार इस पूरे धरती को जल प्रलय से नाश किया। कैसे नाश किया? जल प्रलय मतलब पानी से नाश किया। लेकिन परमेश्वर वापस इस दुनिया को नाश करने वाले, हमें परमेश्वर ने लिखा अपने वचन के द्वारा नाश करने वाले। हालेलुया। वचन में लिखा आग से जलाकर नाश करेगा। कैसे जलाकर नाश करेगा?
ये सारे आकाश, ये सारे धरती आग के लिए भोजन बनने वाली है या आग के लिए आहार बनने वाले है। इसका मतलब क्या है? क्योंकि प-, ये सारे चीज वाफ है, ये जितने वस्तु है वाफ है, वाफ स्टीम है, ये वाफ वापिस वाफ में होने वाली है। जितना तुम चीज देख रहे हो, क्योंकि पहले पत्र उसमें लिखा है, पहले पत्र समझे सेकंड पत्र, हमें उसमें लिखा कि वो वाफ हो, सेकंड, सेकंड, सेकंड पीटर में लिखा है, वापिस वो वाफ बन जाएंगे, वापिस अपने रूप में चला जाएंगे, वापिस वो अपने आकार में चला जाएंगे। क्योंकि परमेश्वर ने कहा कि दुनिया को एक बार परमेश्वर ने अपने जल प्रलय से नाश किया है। हालेलुया। परमेश्वर प्रिय, दूसरा पत्र तीसरा अध्याय, हालेलुया, हमें सातवें वचन में लिखा है, बस छठवें वचन में लिखा है, छह और सात, हाँ पढ़िए, छह और सात, इन्हीं के द्वारा उस युग का जगत को, या पहले बार परमेश्वर ने दुनिया को जल में डूबकर नाश हो गया। हालेलुया। ये पूरी दुनिया जल में डूबकर नाश हो गया। पढ़िए नीचे वाला सातवां वचन। पर वर्तमान काल के आकाश, ये हम जो जी रहे ऊपर जो आकाश देख रहे हैं, वर्तमान की आकाश और पृथ्वी उसी वचन के द्वारा इसलिए रखे हैं कि जलाया जाए। हालेलुया। सब जलाया जाए। हालेलुया। सब जलाया जाए। हालेलुया। इसमें लिखा है जलाया जाए और वह भक्तिहीन मनुष्यों को न्याय और नाश होने के दिन तक ऐसा ही रखा रहेंगे। Praise God. मेरे परमेश्वर प्रियजनों, इसलिए आपको इस विषय को मैं समझाना चाहता हूं। कुछ विषय को आज इस रात का समय ध्यान अपना कान खोलकर सुन लेना, क्योंकि परमेश्वर का वादा पूरा होने वाला, इस सारे धरती को परमेश्वर आग से जलाने वाला। उसमें लिखा है, हमें दसवें वचन में लिखा है, पढ़िए आम दस वचन, परंतु प्रभु का दिन चोर की, चोर की नाई आ जाएगा। मेरा यीशु चोर के समान आने वाला है। हालेलुया। वचन में लिखा, मरे हुए मुर्दे जी उठेंगे और जिंदा हम बदल जाएंगे। कितने में? एक चुटकी में। हालेलुया। और यीशु से मिलेंगे। वचन में लिखा है, क्योंकि जो लोग यीशु पर विश्वास करते हैं वो सब इस दुनिया से गायब होने वाले हैं। इसलिए पति को पत्नी, अगर पत्नी यीशु को नहीं जानता तो उसको जो लो बोलो, जान ले बेटा, जान ले बेटी, जान ले बेटी, जान ले मेरा बा-, मेरा पत्नी, जान लो, बताओ। क्योंकि रात में सोते समय या दिन में तुम लोग बाहर गाड़ी में जाते समय कभी भी हो सकता है हमें यीशु उठा लेगा। उस दिन पुलिस चौकी में पूरे कंप्लेंट से भर जाएंगे, मेरा पति गायब हो गया, मेरा लड़का चला गया, मेरा लड़की चला, क्योंकि पूरा दुनिया हंगामा मचने का दिन की ओर बढ़ रहे हैं हम लोग। क्योंकि जब यीशु आएगा, जिंदा जो लोग जीवित है वे उठाया जाएंगे। कितने में? और मरे मुर्दे कितने में? आमीन। Praise the Lord. इसलिए लिखा है कि परंतु प्रभु का दिन चोर की नाई आ जाएगा। उस दिन आकाश बड़ी हड़ हड़ाहट के शब्द से जाता रहेगा और तत्व बहुत ही तप्त होकर पिघल जाएगा। तप्त समझते हो? आग से पूरे पिघलने वाली है। हालेलुया। आप जो आकाश देख रहे हो, आप जो धरती देख रहे हो, परमेश्वर के वो आग से वो सारे, उसमें लिखा है, और तत्व बहुत ही तप्त होकर पिघल जाएगा। ये सारे धरती और आकाश पिघलने की ओर जा रही है। हालेलुया। उडामा संदरा बौरबा, और पृथ्वी और उस पर के काम जल जाएंगे। पृथ्वी और उस पर के काम क्या हो जाएंगे? आवाज से बोले जल जाएंगे। हालेलुया। नीचे और जाए, हाँ, ग्यारह वचन। तो जबकि ये सब वस्तु इस रीति से पिघलने के लिए है, तो तुम्हें पवित्र चाल चलन और भक्ति में कैसा मनुष्य होना चाहिए। हालेलुया। तुम जो देख रहे हो ये सब पिघलने वाले हैं। हालेलुया। आप जो भी देख रहे हो सब पिघलने की ओर जा रहे हैं। इस दुनिया निरंतर नहीं है, इस दुनिया सनातन नहीं है, ये दुनिया पिघलने की ओर जा रहे हैं, ये दुनिया वाफ की ओर बढ़ने वाली है। ये सो भी देख रहे हैं सब वाफ होने वाला है। हालेलुया। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, इस पर भरोसा मत करो। आज लोग जमीन के लिए झगड़ा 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 करते हैं, हमें दूसरे की जमीन ले लेते हैं। प्रेज गॉड। ले तो हमें अपने जमीन पर घमंड करते, अभिमान करते, मेरा जमीन है। हालेलुया। प्रेज the Lord. ये जमीन में जीवन नहीं है, जीवन तो यीशु का नाम में है, जीवन तो यीशु का नाम में है, जीवन तो यीशु का नाम में है। हालेलुया। क्योंकि ये सब पिघलने की ओर जा रहे हैं, ये सब पिघला जाएंगे, क्योंकि बाइबल में लिखा ये दिन जल्दी आने वाला और आप और हम तैयार होना है। हालेलुया। उडाबा शांतरा दिलाबा खाला दिया लाबा। इस रात का समय जितने स्थान पर मौजूद है ध्यान से सुनिए, क्योंकि मेरा यीशु आने वाला है, मेरा यीशु आने वाला है। बारह वचन पढ़िए, बारह वचन में, हाँ। उडागमा संतरा बालाबा। और परमेश्वर के उस दिन की बाढ़ किस रीति से जोना मतलब होना चाहिए या होना चाहिए, और उसके जल्द आने के लिए कैसा यत्न करना चाहिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघला जाएगा और आकाश की गन बहुत ही तप्त होकर गल जाएगा। उडामा शांताराम। हालेलुया। इसमें दिखा परमेश्वर आपके सामने मैंने डाल के रखा ताकि समझिए, जिसके कारण आकाश आग से पिघल जाएंगे और आकाश की गन बहुत ही तप्त होकर गल जाएंगे, क्योंकि परमेश्वर आ रहा है, मेरा यीशु आ रहा है। हालेलुया।
मेरे बहनों, मेरे भाइयों, इस जमीन पर भरोसा मत करो, इस धरती पर भरोसा मत करो, पैसे पर भरोसा मत करो, हमें रिश्ते पर भरोसा मत करो। सबको एक दिन छोड़ के सबको अलग जाना है, लेकिन जिस दिन न्याय का दिन होगा, क्या तुम तैयार हो कि स्वर्ग जाने के लिए? क्या तुम्हारा नाम और जीवन के पुस्तक में लिखा है? अगर नहीं लिखा है तो ये रात के समय यीशु का नाम पर विश्वास करो और यीशु को ग्रहण करो और यीशु के बेटे और बेटी बन जाओ। ताली बजा के यीशु महिमा करेंगे। हालेलुया, हालेलुया। और तेरह वचन में लिखा है, हाँ, उडामा शाखा बाराबा, हमें पर उसके प्रतिज्ञा के अनुसार, उसकी वादा के अनुसार हम एक नया आकाश और नया पृथ्वी की आस देखते हैं, जिनमें धार्मिकता वास करेगी। हालेलुया, जिनमें धार्मिकता वास करेगी। हालेलुया। आपको मालूम है ये दुनिया में न्याय नहीं है। आपको मालूम है ये दुनिया में सब घोटाला, सब रिश्वत, सब मारामारी, सब व्यभिचार, सब वेश्या, सारे गंदगी है। हालेलुया। इसलिए मेरा बाप कह रहा है, पर उसकी प्रतिज्ञा के अनुसार, उसकी आदा वादा के अनुसार हम एक नया आकाश और नया पृथ्वी की आशा देखते हैं, जिनके धार्मिकता वास करेगा, जिनका धार्मिकता वास करेगा। वहां कोई लड़ाई नहीं होगा, वहां कोई बीमारी नहीं होगा, वहां शैतान नहीं होगा। वो शैतान का राज्य खत्म हो जाएगा, शैतान के राज्य खत्म हो जाएगा। मेरे भाई, मेरे भाई, क्योंकि मेरा बाप धार्मिकता का राज करता है। हालेलुया। पवित्रता की राज करता है। हालेलुया। उडामा शंखला बोरा दीना माखला बोरा बलाबा। मेरे परमेश्वर प्रियजनों, एक ऐसा दुनिया की ओर हम बढ़ रही है, एक ऐसा दुनिया है जहां कोई आंसू नहीं है, जहां कोई रोना नहीं है, जहां कोई भरमाने वाला नहीं है, जहां कोई फंसाने वाला नहीं है, जहां कोई हमें चालक नहीं है, जहां कोई थ्रुत नहीं है, जहां कोई कपटी नहीं है, जहां कोई चालक नहीं है, जहां कोई छल छली काम करने वाला कोई नहीं है। हालेलुया। क्योंकि ये राज्य में केवल वही लोग रहेंगे, पवित्रता के लोग हैं। हालेलुया। मेरे परमेश्वर प्रियजनों, एक भयानक दिन की ओर हम बढ़ रहे हैं। हर चीज अपने स्थान में वापस जाना है। हमें सोच लीजिए, हमें अगर अपने, मैंने इसको जला दिया, ये अपने बाप में चला गया, मतलब अपने रूप में चला गया। और जो भी चीज तुम्हें देख रहे हो, जो कपड़ा मैं पहना हो या जो कपड़े तुमने पहना है, वो वापस अपनी जगह में जाने वाला है। हालेलुया। हर चीज अपनी जगह में जाने वाला है। तुम जो भी पहने हो, इसलिए बाइबल में लिखा है ये सब नाश हो जाएगा, ये सब नाश हो जाएगा। इसलिए दूसरा कुरिन्थियों दसवां अध्याय में लिखा है, ओ रबा बाबा बाबा, नहीं, दूसरा कुरिन्थियों उसमें चारवां अध्याय, सेकंड कुरिन्थियों चैप्टर फोर, उसमें सत्रह, सोलह मतलब सत्रह और अठारह, सिक्सटीन और सेवनटीन और एटीन। हाँ, इसलिए हम ही आओ नहीं छोड़ते हो। यहाँ भी हमारे बाहरी मनुष्य नाश भी हो जाता है, मतलब हमारे बाहर के मनुष्य नाश हो जाता है, तो भी हमारा भीतरी मनुष्यत्व दिन प्रतिदिन नया होता जाता है। हालेलुया। बाहर का इंसान नाश होता मतलब खाना नहीं खाता इसलिए नाश होता नहीं, मतलब बाहर के सोच हम खत्म कर दिए, बाहर के जितने भरोसा हमने छोड़ दिया है। प्रेज गॉड, हमारा भरोसा भी यीशु पर आ गया है। एक समय हम ऐसे थे जब यीशु को नहीं जानते थे, ये दुनिया हमें बड़ा लगता था। हालेलुया। ये दुनिया की वस्तु हमें बड़ा लगता था। प्रेज गॉड। और दुनिया के पैसे के लिए रात दिन हम जानवर की जैसा घूमते थे। प्रेज गॉड। जिस दिन मैंने यीशु को जाना उस दिन ये सब छोड़ दिया है। Hallelujah, hallelujah. कुछ लोगों को देखो रात और दिन बिसी बिसी बिसी, काय का बिसी भाई? काम काम काम, काय काम काम काम, पैसा पैसा पैसा, क्या पैसा पैसा, घर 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 घर। हालेलुया। सो इस तरह से लोग रात और दिन जानवर की जैसा मेहनत करते हो, लेकिन बाइबल कहता कि बाहर का मनुष्य या बाहर का इच्छा मरना है, मतलब बाहर की सारे इच्छा को छोड़ दो, क्योंकि इसमें आशीर्वाद नहीं है, आशीर्वाद प्रभु यीशु के नाम में है। हालेलुया। आपको मालूम है लोग दस साल कमाने वाले कमाओ को, एक कमाई को एक साल में मेरा बाप तुम्हें वापस दे सकता है। हालेलुया। लोग चर्च में नहीं आते, लोग चर्च में नहीं आते, आराधना में नहीं आते, कभी भी देखे बीसी, कभी भी देखे बीसी, कभी भी देखे बीसी, कभी भी देखे बीसी, लेकिन ये बीसी तुम्हें एक दिन बीमारी में छोड़ देगा। हालेलुया। लोग रात और दिन कमाते कमाते, क्या हो गया भाई, क्या बहन आते नहीं हो, अभी बहुत आजकल बहुत बिजी हो गया। हालेलुया। देखो, देने वालों को पकड़ो, देने वाले चीजों को मत पकड़ना। वापिस बोल रहा हूं, आशीष देने वाले यीशु को पकड़ो, आशीष मिल गया करके उसके पीछे मत भागो, क्योंकि ये तुम्हें धोखा देगा। प्रभु यीशु कभी धोखा नहीं देता है। हालेलुया। सो बाहर का इच्छा मरना है, बाहर का सोच मरना है। कितना भी आप लोग बिजी रहे, यीशु के लिए समय देने के लिए कंजूस मत करना। हालेलुया। सुबह उठो, प्रार्थना करो, बाइबल पढ़ो, रात में आओ पारिवारिक प्रार्थना करो, पर्सनल प्रार्थना करो, जहां भी जाए यीशु का नाम लो, तब देखो तुम्हारा जिंदगी को परमेश्वर कितना बड़ा आशीर्वाद से भरता है। हालेलुया। इसलिए लिखा है, हाँ, इसलिए हम यहाँ नहीं छोड़ते, यहाँ भी हमारे बाहर मनुष्य, भारी मनुष्य तो नाश भी हो जाता है, तो भी हमारा भीतरी मनुष्यत्व है दिन प्रतिदिन नया होता जाता है। हालेलुया। कैसा होता जाता है? प्रतिदिन, बोले प्रतिदिन नया होता जाता है। इसका मतलब जितना तुम यीशु को जानते हो उतना तुम आंगे- अंदर बढ़ रहे हो। हालेलुया। जितना तुम यीशु को जानते हो संसार का सब बात छोड़ देते हो। कितना भी बिजी रहे वो अब उनको बोलते भाई तुम जो बैठो, हमको चर्च में जाना है। हालेलुया। हमको संडे चर्च में जाना, तुम लाख, लाखों या करोड़ों एक दिन में तो करोड़ रुपया भी दे, हम चर्च में जाना नहीं छोड़ेंगे।
हम चर्च में जाना नहीं छोड़ेंगे। हालेलुया। हम चर्च में जाना नहीं छोड़ेंगे। हालेलुया। क्योंकि हमें तुम जो देते पैसा वो यही वाफ होने वाली है, यही पिघलने वाली है, लेकिन मेरा बाप जो दे रहा वो कभी नहीं पिघलेगा। हालेलुया। वो कभी गलेगा नहीं। Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Amen. तुम जो देख रहे हो गलने वाला। हमें परमेश्वर प्रियजनों इसमें लिखा है, हमें हमारे मनुष्यत्व या हमारे बोले हमारे भीतरी मनुष्य, आवाज से बोले भीतरी मनुष्य है। इसका मतलब दो मनुष्य है, एक मिट्टी का शरीर है, दूसरा हाँ अंदर की आत्मा है। हालेलुया। यहाँ पौलुस दो, दो शरीर को लिख रहा है, एक है कहाँ का शरीर है? बाहरी शरीर है, बाहरी मनुष्यत्व। आवाज से बोले बाहरी मनुष्यत्व है। हालेलुया। और एक मनुष्य किधर है? इसमें लिखा है हमारे भीतरी, बोले हमारे भीतरी मनुष्यत्व है। आ, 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 हा, हा। कौन सा मनुष्यत्व है? आवाज से बोले हमारे भीतरी मनुष्यत्व है। आवाज से बोले भीतरी मनुष्यत्व है। सो दो मनुष्य है, एक बाहर का है जो शरीर है, ये शरीर सेंस बोलता है, है आज की चर्च में जाना, शनि देखो सोमवार से लेकर शनिवार तो इतना काम किया ना, थोड़ा सो जा बेटा, थोड़ा सो जा बेटी, आज क्यों चर्च में इतना लंबा गाड़ी चलाकर, हाँ ये क्या तुमको कुछ मिलने वाला, क्या जाएंगे चेयर में बैठेंगे, उन लोग कुछ बोल रहे हैं, हाँ सो जा, अगला हफ्ता जा। सो ये शरीर हमको क्या बोल रहा है? हमसे बात कर रहा है। क्या बोल रहा है? हमसे बात कर रहा है। आज जाएगा तो कुछ पैसा मिलेगा, चर्च में जाएगा तो कुछ मिलने वाला है, कुछ नहीं मिलने वाला। हालेलुया। सो हमारा शरीर, ये बाहर का शरीर हमसे बोल रहा है, लेकिन तुम बोला शाखा मजीरी खंडलबा इडगला हा, ये सब नाश होने वाला। लेकिन मैं जहां जा रहा हूं चर्च में, वहां की जो वचन मुझे मिलता है वो कभी नाश नहीं होगा, वो कभी नाश नहीं होगा। हालेलुया। वो कभी नाश नहीं होगा। हालेलुया। आमीन। तुम जो कमाते हो नाश हो जाएंगे, तुम जो कमाते हो वो नाश हो जाएंगे, लेकिन प्रभु यीशु का जो आशीर्वाद है हमें जो तुम्हें आज मिल रहा है वो कभी नाश नहीं होगा। आवाज से बोले हालेलुया। सो बाहर के मनुष्यत्व हमें, हमें नाश हो रहा है, तो भीतरी मनुष्यत्व दिन प्रतिदिन, बोलो दिन प्रतिदिन, दिन प्रतिदिन नया होता जाता है। कैसा नया होगा? बाइबल पढ़ेंगे तो होगा, प्रेयर करेंगे तो होगा। आप बाइबल ही नहीं पढ़ते हो, प्रेयर ही नहीं करते हो, मनन नहीं करते हो, ध्यान नहीं करते हो, कैसा अंदर का इंसान मजबूत होगा? नहीं होगा। हालेलुया। अगर अंदर के इंसान मनुष्यत्व अगर मजबूत होना है तो रोज प्रभु के साथ अपना रिश्ता रखना, रोज दुआ करना। हालेलुया। जब भी मिले यीशु का नाम लेना, जब भी समय मिले बाइबल खोल के पढ़ना, देख तुम्हारा अंदर का इंसान बलवान हो जाएगा। हालेलुया। ओ रबा शकना। हालेलुया। आमीन। इसलिए बाइबल में लिखा पूरी दुनिया तो कमा सकता है, मतलब मुट्ठी में ला सकता है, लेकिन तेरा आत्मा अगर सच्चा ईश्वर को नहीं जानता तो नरक चला जाएगा।
आमीन। बल्कि तुम पूरी दुनिया कैसे ला सकते हो? मुट्ठी में ला सकते हो। लेकिन तुम्हारे अंदर की भीतरी मनुष्य अगर सच्चाई ईश्वर को, यीशु को नहीं जानता, तो वो ऐसी दुनिया में जा रहा जो दुनिया शैतान का दुनिया है। हालेलुया, हालेलुया, आवाज से बोले हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया। यीशु के राज्य और शैतान के राज्य। हालेलुया। यीशु के राज्य में अगर तुम जाना है तो रोज उनके साथ अपने रिश्ता रखना। आमीन। ओके, नीचे जाएंगे, नीचे वाला वचन, हाँ, सत्रह। क्योंकि हमारा फल भर का हल्का सा क्लेश, कौन सा क्लेश है? आवाज से बोले फल भर का। हालेलुया। इस दुनिया में छोटा सा क्लेश आएंगे, ओके, हमें हल्का सा, बोले हल्का सा क्लेश है। आवाज से बोले हल्का सा क्लेश है। हाँ, हल्का सा क्लेश हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण और आनंद महिमा उत्पन्न करता जाता है। हालेलुया। जब तुम्हें तकलीफ कुछ आते हैं तो कुछ तुम सीखते हो। जब तुम्हें परेशान आता है तो तुम कुछ सीखते हो। जब तुम्हें क्लेश आता है तो तुम कुछ सीखते हो। और तुम्हें हमें ऐसा सीखते हो, इसमें लिखा है बहुत ही महत्वपूर्ण है और आनंद महिमा क्या करता है? उत्पन्न करता है। बोला आवाज से बोले उत्पन्न करता है। आवाज से बोले उत्पन्न करता है। जब तुम्हें तकलीफ आता है तो परमेश्वर के लिए तुम खड़े हो। लोग बोलता है अरे तू चर्च में गया तुझे इतना तकलीफ आया, अरे तू चर्च में गया इतना परेशान आ गया, अरे तू चर्च में गया और तुझे तकलीफ और बढ़ गया, लेकिन तुम बोलना है भाग शैतान यीशु के नाम से, मैं चर्च में जितना भी जाऊंगा मुझे तकलीफ जितना भी आने दे, लेकिन मेरे साथ यीशु है। हालेलुया। मेरे साथ कौन है? आवाज से बोले यीशु है। कभी कभी लोग बोलते हैं तुम चर्च में गया तो तकलीफ और बढ़ गया, तुम चर्च में गया तो और क्लेश बढ़ गया, लेकिन तुम बोलना है भाग। हालेलुया। तुम्हें नहीं मालूम मेरे लिए क्या होने वाला है, आनंद महिमा उत्पन्न करते जाता है। हालेलुया। जब आप तकलीफ में हो कुछ उत्पन्न हो रहा है तुम्हारे लिए। हालेलुया। जब तुम परेशानी हो तो परमेश्वर उसके लिए उत्पन्न कुछ कर रहा है। सोच लीजिए, हालेलुया, हम कुछ परेशानी में है तो परमेश्वर क्या करता है मालूम है? उस परेशानी से बाहर निकलने के लिए वो तुम्हारे लिए रास्ता खोल दिया है। हालेलुया। बोलो मैं परेशानी में मरूंगा नहीं, परेशानी में उठकर चलूंगा। हालेलुया। पौलुस कह रहा है हमें चारों तकलीफ से तकलीफ है, लेकिन हम गिरते नहीं बल्कि हम उठ के खड़े हैं। हालेलुया। आपको मालूम है अगर वही जगह में जो यीशु को नहीं जानते अगर कोई खड़ा है तो उधर ही सुसाइड करके मर जाएगा, उधर ही जहर पी के मर जाएगा, उधर ही आत्महत्या कर लेगा, क्योंकि वो यीशु को नहीं जानता, उसके लिए स्ट्रांग नहीं है। हालेलुया। लेकिन तुम यीशु को जानते हो और तुम खड़े हो यीशु के नाम से। हालेलुया। और कितना भी तूफान तुम्हारे खिलाफ आने दे, कितना भी परेशान आने दे, इसमें लिखा हल्का सा क्लेश। हालेलुया। ये हल्का सा क्लेश तुम्हारे लिए बहुत बड़ी महिमा लेकर आने वाला, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी महिमा लेकर आने वाला, तुम्हारे लिए बहुत बड़ी महिमा, महिमा, महिमा।
हालेलुया। इसलिए बोल रहा हल्का सा क्लेश हमारे लिए बहुत से महत्वपूर्ण है, और मतलब बहुत महत्वपूर्ण है। बोले मेरे लिए बहुत महत्वपूर्ण है। आवाज से बोले बहुत महत्वपूर्ण है। चिल्लाकर बोले बहुत महत्वपूर्ण है। चिल्लाकर बोले बहुत महत्वपूर्ण है। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया। जब तुम कुछ क्लेश में जा रहे हो ना, तुम आनंद आनंद उठाना है। Something is going to happen in my hallelujah. कुछ तो मुझे हो रहा है। <laughs> हालेलुया। जब तुम्हें कुछ परेशान आ रहा तो सोचना है मेरे साथ प्रभु कुछ महिमा दिखाने वाला है। मैं अगला कदम मेरे लिए ग्लोरीफाई का दिन होने वाला, अगला मेरे लिए महिमा खड़ा है, अगला मेरे लिए महिमा खड़ा है, और ये महिमा सारा दुनिया देखेगा। हालेलुया। उडामा शंदर भूषे घेनमलबा। मेरे बहन मेरे भाई, क्योंकि वचन में लिखा मृत्यु और अधोलोक का चाबी मेरे पास है, मृत्यु और अधोलोक का कुंजी मेरे पास है, तुम डर मत और हिम्मत के साथ आगे बढ़ना। हालेलुया। आज इस रात का समय जितने बैठे ध्यान से सुनो, जब तुम्हारे परिवार में, जब तुम्हारे घर में कुछ परेशान आता, जो कुछ क्लेश आता, तो सोच लो कुछ तुम्हारे घर में महिमा शुरुआत होने वाला है। तुम्हारे घर में महिमा शुरुआत होने वाला है। तुम्हारे घर में प्रभु का ग्लोरीफाई होने वाला है। हालेलुया। इसलिए लिखा कि बहुत ही महत्वपूर्ण है और आनंद महिमा उत्पन्न करते जाता। तो एक तरह से तुझे तकलीफ है, लेकिन एक तरह से परमेश्वर महिमा दिखाएगा, महिमा दिखाएगा, महिमा दिखाएगा, महिमा दिखाएगा। कितने लोग के साथ होने वाला? हालेलुया। आज रात ये महिमा होने वाला। हालेलुया, हालेलुया। मेरे बहनों मेरे भाइयों, परमेश्वर महिमा दिखाने का समय आ चुका है। उडाबा। Yes Lord, yes Lord, yes Lord, yes. 2016 ये मैं ये रिबहन सरबोला खबा, तुम्हें महिमा हो, मैं शुरुआत हो चुका है। तुम्हारे घर में महिमा शुरुआत हो चुका है। हुडा शेखे मो रबोलबा, ये मारा खबला। मेरे बहन मेरे भाई, तुम्हारा महिमा शुरुआत हो चुकी है। महत्वपूर्ण महिमा, महत्वपूर्ण महिमा तुम्हारे घर में आ रही है, तुम्हारे घर में आ रही है, तुम्हारे घर में आ रही है, तुम्हारे घर में आ रही है। शंबाला धूराबा खानसारा धूराबाला खबालाबा। तुमने सोचा कि मुझे ये जो तकलीफ है, परमेश्वर बोला हल्का का तकलीफ है, कितना बड़ा पहाड़ भी रहे वो तेरे सामने घल जाएगा, तेरे सामने पिघल जाएगा और तू उसको पार करेगा, उसके अपार जाएगा, उस स्थान में जाएगा और प्रभु का आशीर्वाद तेरे लिए खड़ा, प्रभु की महिमा। ये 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 रिखा सलाबा रखलाबा उडाबालाबा रुबा धुरीबा हथुरबालाबा, प्रभु का महिमा तेरी ओर आ रही है। लीमा हंदर सुलबा ठनमो महिमा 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 तेरे घर की ओर आ रही है। उडागमना शिखाना मोराबा। इसलिए बोल रहे हैं हम निराश नहीं है, इसलिए हम थक नहीं जाते हैं, क्योंकि हमें मालूम है अगर कुछ आ रहा तो हमारे साथ कुछ होने वाला है। हालेलुया। ऊपर के वचन वो सोलह वचन वापस चलना बेटा। हालेलुया। इसलिए वो बोल रहा है हम थक नहीं, इसलिए हम हियाव नहीं छोड़ते हैं, इसलिए हम हियाव नहीं छोड़ते हैं, इसलिए हम हिम्मत नहीं छोड़ते हैं, इसलिए हम देखो for which cause we faint not, हमें इंग्लिश में लिखा है हम थक नहीं जाते। यही सच बात है, हम थक नहीं जाते। आवाज से बोले हम थक नहीं जाते हैं। आवाज से बोले हम थक नहीं जाते हैं। आवाज से बोले हम थक नहीं जाते हैं। हालेलुया, हालेलुया। सोच लीजिए, हमें अगर आपको मालूम पड़ गया कि अगला रिजल्ट क्या आने वाला, क्या आप लोग निराश होंगे? सोच लीजिए आपने अंडा अंडा लिया सारा मार्क में, सारा पेपर अंडा आ रहा है, आपको मालूम है अगला रिजल्ट मुझे क्या होने वाला, तुमको मालूम है, तो क्यों आप लोग रोएंगे? रोएंगे आप लोग? सारा पेपर अंडा है, या कुछ आपका जिंदगी में कुछ प्रॉब्लम है, कुछ क्लेश है, संकट है, या समथिंग निरा कुछ तो हो रहा है, ओके थैंक यू ऑल, लेकिन कुछ भी हो रहा है, आपको मालूम है अगला रिजल्ट मेरा जय होने वाला है, क्योंकि मेरा खून में मैं कभी हारूंगा नहीं। मेरा खून में, मेरा खून है, मेरा खून में यीशु का खून है, मेरा खून डीएनए यीशु का डीएनए है, और मैं हारूंगा नहीं। मुझे मालूम है अगला रिजल्ट मेरे लिए बहुत बड़ा लेकर आने वाला है। हालेलुया। अगर आपको मालूम पड़ गए, क्या आप थक जाएंगे? क्या आप थक जाएंगे? आपको मालूम है अगला रिजल्ट क्या होने वाला है, इसलिए आप लोगों को बोलेंगे भाई तू मेरे ऊपर कुछ मत बोलना, मुझे मालूम है अगला मेरा ही होने वाला है, अगला मेरा कुछ ब्लेसिंग शुरुआत हो गया। हालेलुया। कुछ लोग थक जाते हैं। देखो जो अभी जो हुआ है वो छोटा सा है, लेकिन वो जो तुम्हारे साथ हुआ है, लोग कुछ बोल रहा है, ओके बोलने दे, लेकिन तुमको मालूम है तुम उस तरफ से देख रहे हो, ये दीवार के उस तरफ तुम देख सकते हो, नहीं देख सकते हो, लेकिन अंदर की आत्मा बोल रहा है उस तरफ देख, उस तरफ देख, तेरे लिए महिमा खड़ा है, तेरी गले लगाने के लिए खड़ा है, तेरे से मिलने के लिए खड़ा है। हालेलुया। अगर वहां की तरफ से मालूम पड़ गया तो ये सब तुमको कुछ नहीं है। Praise गॉड। ये तुम बोलेगे भाग शैतान, हालेलुया, क्योंकि मुझे वहां के रिजल्ट मालूम है, ये मुझे कुछ नहीं करेगा, क्योंकि मैं इसलिए बोलता मैं थक नहीं जाऊंगा। हालेलुया, मैं थक नहीं जाऊंगा। हमारे बाहर के मनुष्य नाश भी होता जाता है, परंतु हमारे भीतर मनुष्य, आपको मालूम है, मैं तो आपको बोलता हूं संकट हमें पास नहीं आएगा, हमें तकलीफ नहीं आएगा, हमें परेशानी नहीं आएगा, लेकिन ये तकलीफ और परेशानी आपको मालूम है इसलिए आता है तुम्हारे विश्वास को मजबूत करने के लिए। ध्यान से सुनिए, जब तुम्हें तकलीफ आता है, मेरा कहना है तकलीफ नहीं आएगा, लेकिन तकलीफ कब नहीं आएगा वो भी बताना चाहता हूं। जब तुम यीशु में नया हो तुमको बहुत तकलीफ आएगा, हालेलुया, हालेलुया। जब तुम यीशु में आए हैं तो आपको तकलीफ और बढ़ेगा, परेशानी और बढ़ेगा, पूडाबा शंखलाबा। इसीलिए तुम्हारा विश्वास को प्रभु मजबूत करना चाहता है। क्या करना चाहता है? तुम्हारे विश्वास को मजबूत करने के लिए उसको ये परेशानी आपके पास छोड़ना ही पड़ेगा आपके हाथ में, ताकि तुम खड़ा रहते हो या भागते हो। कुछ लोग भाग जाते हैं, पोटला बांध कर भागो रे भागो भागो रे भागो, हालेलुया। लेकिन कुछ लोग बोलते हैं नहीं, मेरा विश्वास का परीक्षा भी हो रही है, दगन दरा देखेंगे अभी कौन जीता है, हालेलुया। जैसे आपने जीत लिया तो यीशु का दया और उतरती है, यीशु का अनॉइंटिंग तुम्हारे पर और उतरती है। और अगला अगला तुमने जीत लिया और प्रभु का अभिषेक उतरता है। ऐसे बढ़ बढ़कर एक समय ऐसा समय आ जाता है तुम दृढ़ बन गए हो, तुम स्ट्रांग बन गए हो, तुम स्ट्रांग बन गए हो। उदाहरण से बोलता हूं, जब बच्चा रेंगने लगता है, जब चेयर पकड़ के खड़ा होने लगता है तो नीचे गिरता है, क्या आप रोते हो? जब बच्चे खड़ा है, जब नीचे फा गिर जाता है, फिर कैसे भी हो खड़ा रहता है, आप लोग हंसते हो। कोई रोते ऐसे? जब बच्चे चेयर पकड़ के खड़ा रहने के लिए कोशिश करता है, आप लोग हंसते हो, क्योंकि मेरा बच्चा ट्राई कर रहा है चलने के लिए, चलने के लिए, चलने के लिए। हालेलुया, आमीन। उसी तरह जब तुम परीक्षा छोटा छोटा जब नया नया यीशु में आते हो, छोटा छोटा तकलीफ आता है ना, यीशु देखकर हंसता है, मेरा बेटी तैयार हो गया विश्वास के ऊपर चलने के लिए। हालेलुया। मेरा बेटा तैयार हो गया विश्वास पर चलने के लिए। हालेलुया, ये हालेलुया। अभी देखिए अभी बच्चा भाग रहा है। हालेलुया, आमीन। क्यों? परमेश्वर प्रियजनों, हम माँ पिता है, हमारे बच्चे को चलना है, भागना है, हम इतना उन पर क्या करते हैं, गर्व करते हैं। आसमानी बाप है वो, तुम्हारे आत्मा की बाप है, वो तुम्हें भी चलने के लिए देखना चाहता है। कितना दिन है तुम हमें हमें ऐसे ही रेंगते रहेंगे, ऐसे ही घसीटते रहेंगे, कैसे ये दिन खत्म होना है और तुम चलना है। सोच लीजिए, जब बच्चे को क्या करते, बड़ा प्लेट में खाना डाल के छोड़ देते, कुछ खाना यहाँ जाता है, कुछ खाना यहाँ जाता है, कुछ खाना मुंह के पीछे जाता है, कुछ खाना पैर के नीचे जाता है। हम ये बच्चे खाते हैं ना, हम लोग हंसते हैं। क्यों? क्योंकि बच्चा खा रहा है, खाने के लिए ट्राई कर रहा है। हालेलुया। इसी तरह प्रभु यीशु भी, तुम खुद खाना है, तुम खुद मेरे बारे में समझना है, तुम खुद मेरे सामने, हम मेरे लिए, हम मेरे मेरे लिए खड़ा रहना है। जब तुम ऐसे ऐसे करते हैं ना, हर बातों में तुम आगे बढ़ते हैं ना, तुम थकते नहीं ना, यीशु आनंद उठाता और यीशु और अभिषेक देता, यीशु और सामर्थ देता, यीशु और हमको खड़ा करने के लिए कृपा और दया करता। हालेलुया, हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया। बोलो हमारे अंदर का इंसान बढ़ रहा है। ओके, अभी अठारह वचन देखिए। हाँ, अठारह वचन। हम तो देखी हुई वस्तु को नहीं, हा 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 हा, कौन से वस्तु नहीं? आवाज से बोले, हम तो देखी हुई वस्तु को नहीं। हालेलुया। सो आपका सामने जो सेंस में या पांच इंद्रिय में आप जो देख रहे हैं ना, ये सब कुछ, इस पर भरोसा मत करो। अचानक आके बुखार, ये देखी हुई वस्तु है। देखो, विश्वास मतलब ये चेयर को देखा तो विश्वास करना जरूरत है नहीं, ये तो है, ये सारे चेयर इधर है, इसको क्या विश्वास करना है? अगर चेयर है ही नहीं फिर तुम विश्वास करते हो, यही अंधे की वस्तु है। सो इसलिए हम बोल रहा है, और हम तो देखी हुई वस्तु को नहीं परंतु अंधे की वस्तु को देखते रहते हैं। कौन से वस्तु को देखते रहते हैं? हालेलुया। सो आप देखते हो, उस पर रखना नहीं विश्वास। किस पर विश्वास रखना है? बोलो अनसीन, मतलब अंधे की। आवाज से बोले अंधे की, मतलब आंख से दिखता नहीं। बोले आंख से दिखता नहीं है। हालेलुया। आपको जो दिख रहा है आपका शरीर उसको ही विश्वास करेगा, लेकिन बाइबल कहता है वो झूठ है। बाइबल क्या कहता है? आवाज से बोलिए। तुम्हें जो बुखार है वो झूठ है, तुम्हें जो घुटने का दर्द है वो झूठ है। Praise the Lord. तुम्हें जो बोला ना, डॉक्टर ने बोला ना कि तू मर जाएगा, ये सब झूठ है। सच क्या मालूम है? अंधे की, अंधे की मतलब विश्वास क्या है? अंधे की वस्तु पर क्या रखना है? देखते रहते हो। क्या करते हो? इसका मतलब मेरा यीशु ने मेरे लिए सब कुछ कर दिया है। हालेलुया। हमें इसमें लिखा है, और हम तो देखी वस्तु को नहीं परंतु अंधे की वस्तु को देखते रहते हैं, क्योंकि देखी हुई वस्तु थोड़ा ही दिन का है। कितना दिन का है? जो आप देखते हैं कितना दिन का है? हाँ, परंतु अंधे की वस्तु सदा बनी रहती है। ताली बजा के यीशु महिमा करेंगे। परंतु अंधे की वस्तु सदा बनी रहती है। आपको मालूम है दो दुनिया है। एक दुनिया हम लोग जो जी रहे हैं, हम लोग जो जी रहे हैं, दूसरा और एक दुनिया है आध्यात्मिक दुनिया है। कौन सी दुनिया है? लेकिन आंखों से नहीं दिखती है। बोले अवश्य बोले आंखों से नहीं दिखती है, लेकिन वो है। बोलो इधर है, आवाज से बोले इधर है। अब कौन सा दुनिया को आप इस्तेमाल करना चाहते हो? अभी बोलिए आप लोग, अंधे की या आध्यात्मिक दुनिया या ये दुनिया, कौन सी दुनिया आप इस्तेमाल करना चाहते हो? अपने हाथ तक उठाइए। कितने लोग बोलते हैं अंधे की दुनिया? कितने लोग बोलते हैं आध्यात्मिक दुनिया? अंधे की दुनिया मतलब आध्यात्मिक दुनिया। आवाज से बोले आध्यात्मिक दुनिया।
बोले आध्यात्मिक वस्तु सदा बनी रहती है। चिल्लाकर बोले, हाथ उठाकर, आध्यात्मिक दुनिया या आध्यात्मिक वस्तु सदा बनी रहती है। हालेलुया। लेकिन आप जो देख रहे हैं ना ये सब क्या होने वाला है? बोलो क्या होने वाला है? बोलो थोड़ा दिन का है। सब लोग बोले थोड़ा दिन का है। चिल्लाकर बोले थोड़ा दिन के लिए है। भरोसा है इस पर? इस पर भरोसा है? ये दुनिया में भरोसा है? ये दुनिया की वस्तु में भरोसा है? गलने वाला याद रखना, पिघलने वाला याद रखना। हालेलुया। लेकिन एक दुनिया है वो इधर ही है, लेकिन दिखेगा नहीं, दिखेगा नहीं। सोच लीजिए, अभी मुझे एक फ्लैट चाहिए, या मुझे कोई मकान चाहिए, या मुझे कोई घर चाहिए, लेकिन मेरे पास कोई पैसा नहीं है। लेकिन मैं आध्यात्मिक दुनिया को अगर मैंने विश्वास किया तो मुझे मिल जाएगा। हालेलुया। वो मिलने के लिए मैं क्या करना है? विश्वास से यीशु के नाम से क्या करना है? बोलना है। क्या बोलना है? विश्वास से। बोला विश्वास से यीशु के नाम से बोलना है, तब आध्यात्मिक दुनिया के वस्तु इस शरीर की दुनिया में आ जाएगा। बोलो शरीर की दुनिया में आ जाएगा। सोच लीजिए, अभी ये चेयर इधर नहीं है, ओके, ये कुछ नहीं है, और मैं बोलता हूं चेयर आ गया है। ओ शाखा मारा दिया मेरे लिए आ गया यीशु के नाम से। ओ रबा शिका। और मैं प्रार्थना कर रहा हूं और ये चेयर प्रभु यीशु ने मेरे लिए दे दिया। यही विश्वास है। हालेलुया। आवाज से बोले हालेलुया, आवाज से बोले हालेलुया। क्योंकि वो दुनिया का आशीर्वाद आप इस दुनिया में ला सकते हो। क्या कर सकते हो? आवाज से बोले ला सकते हो। सोच लीजिए, अभी दो किडनी आउट, डॉक्टर बोला कि दो किडनी आउट हो गया। पिछले दिनों में एक लड़का आया था, उसको ट्वेंटी परसेंट किडनी फंक्शन कर रहा और दूसरा जो है वो कार्य नहीं कर रहा। इसे डॉक्टर ने बोला एक लीटर की पर पानी नहीं पीना है, ज्यादा पियेंगे तो मर जाएगा क्योंकि किडनी पर जोर होगा। इसलिए वो रो रहा है। एक लीटर की पानी जब कमा, खत्म होते आता है उसका प्यास और बढ़ता है, लेकिन पानी नहीं पी सकते क्योंकि डॉक्टर ने बोला। और इधर आके प्रार्थना किया, वो बोल रहा है उस दिन यहाँ से उसने चल के गया, उसको कुछ भी नहीं लगा। और ये संडे आकर वो बोल रहा था कि मेरा शरीर में बहुत अच्छा लग रहा है। हालेलुया, बहुत अच्छा लग रहा है। हालेलुया, बहुत अच्छा लग रहा है। हालेलुया। मैं क्यों कह रहा हूं परमेश्वर प्रियजनों, हमें ये आध्यात्मिक दुनिया हमें इतना रियल है, जब तुम यीशु के नाम से बोलेंगे तुम्हारा किडनी भी तुम चेंज कर सकते हो। हेलो हेलो हेलो, बिना ऑपरेशन से, हालेलुया। क्योंकि आध्यात्मिक दुनिया में, क्योंकि आपका शरीर के अंदर जो भी चीज है वो सारे चीज यीशु ने बनाया है, और वो चीज को वो नया विदाउट ऑपरेशन के बिना एक मिनट में, एक सेकंड में तुम्हारा किडनी चेंज कर सकता है, नया किडनी लगा सकता है। ताली बजा के यीशु को धन्यवाद दीजिए। हालेलुया। और जोर से ताली बजा कर आमीन, आमीन। उस आध्यात्मिक दुनिया में हमें तुम्हारे हार्ट का प्रॉब्लम है तो हार्ट को नया चेंज कर देंगे। यीशु के नाम से बोलो मेरा नया हार्ट हो गया है, मेरा नया हृदय हो गया है। हालेलुया। सो जो तुम बोलेंगे वो आध्यात्मिक दुनिया का जो वस्तु है वो तुम्हारे अंदर आ जाएगा, वो सदा बनी रहती है। बोलो सदा बनी रहती है। चिल्लाकर बोले वो सदा बनी रहती है। हालेलुया। क्योंकि हमें तुम जो देख रहे हैं दुनिया ये थोड़ा दिन का है, लेकिन वो जो दुनिया है वो अंधेक दुनिया या वो आध्यात्मिक दुनिया वो सदा बनी रहती है। वो इधर है, बोलो इधर है। हालेलुया। आप घर पे जाएंगे भी है, आप चलकर जाएंगे उधर भी है, आप बस में जाएंगे उधर भी है, लेकिन शरीर की आंखों से नहीं देख सकते हो, लेकिन तुम्हारे पास विश्वास है तो तुम देख सकते हो। हालेलुया। चिल्लाकर बोले हालेलुया, चिल्लाकर बोले हालेलुया, चिल्लाकर बोले हालेलुया, चिल्लाकर बोले हालेलुया। आमीन। डबा शंदर दुडबा खंदर बौडल खंडल दीलबा उठमाना संदल भौरबला, क्योंकि वो अंधेक दुनिया तुम्हारे चारे ओर है, वो तुम्हारे चारे ओर खड़ा है। बस तुम्हारा मुंह का शब्द के लिए इंतजार है। तुम जब बोलेंगे वो आध्यात्मिक दुनिया तुम्हारा जवाब देने के तैयार है। हालेलुया। लेकिन तुम बोलने के तैयार है क्या? हालेलुया। तुम यीशु के नाम से बोलने के तैयार है क्या? जब तुम यीशु के नाम से बोलेंगे, जहां जीरो है वहां सब बनाता है, जहां शून्य है वहां से बनाता है, जहां कुछ नहीं है वहां से बनाता है। आमीन। बोलो मैं देखी वस्तु पर विश्वास नहीं करता हूं। वहां से बोले देखी वस्तु पर मैं विश्वास नहीं करता हूं, परंतु अंधे की वस्तु पर विश्वास करता हूं। हालेलुया। तुम्हारा सारा आशीर्वाद कहां से आती है? उस दुनिया से आती है। हालेलुया। आपको मालूम है आप दूसरा दुनिया को ऑपरेट करते हो। आमीन। तुम्हें जो चाहिए वो तैयार है, लेकिन तुम बस यीशु का नाम बोलने तैयार है क्या? तुम यीशु का नाम उच्चारण करना तैयार है? तो ये रात जो चीज तुम्हारे लिए नहीं है वो चीज तुम्हारे लिए तुम्हारे घर पे आने वाला है। वो वस्तु तुम्हारे घर पे आने वाला, जो तुम उसके लिए संघर्ष कर रहे हो, जो रात और दिन संघर्ष कर रहे हो, लेकिन प्रभु यीशु कह रहा मेरा नाम से बोल, वो अंधेक दुनिया, वो आध्यात्मिक दुनिया तेरे लिए सब कुछ बना के देने वाला है। उडामा शंखला बौरबा, नीचे आखिरी वचन डालिए, समाप्त करेंगे। हाँ, उडाबा शंखला बौरबा लाबा।
ओ रिबहा सखला बाराबा उडावाला हमें परमेश्वर प्रियजनों, हमें इस वचन से समाप्त करेंगे। हालेलुया। इसमें लिखा है, हमें ये देखी हुई वस्तु की नहीं, परंतु अनदेखी वस्तु को देखते रहते हैं। परमेश्वर प्रियजनों, जितना आपको लग रहा कि ये रियल है, ये रियल है नहीं, ये पिघलने वाला है, ये गलने वाला है, लेकिन ना पिघलने वाला एक दुनिया यीशु ने तुम्हें दे दिया है, यीशु ने तुम्हें दे दिया है, यीशु ने तुम्हें दे दिया है, यीशु ने तुम्हें दे दिया है। बाइबल में लिखा है, विश्वास की जरूरत है। क्या जरूरत है? हम से बोले क्या जरूरत है, क्या जरूरत है? आपको मालूम है तीन महीने से बुखार उतरती नहीं है। हमें मेरे मोबाइल में फोन आया, हमारे चर्च में एक बहन ने एक बहन को मोबाइल हाँ, नंबर दिया और मैं नहीं था, मेरी पत्नी ने उठाया, उसने उस फोन पर दुआ किया, देखो उसका तीन महीने का बुखार यीशु ने उसी दिन ठीक कर दिया है। ताली बजाकर यीशु की महिमा करेंगे। हालेलुया, आमीन, हालेलुया। मेरे बहनों, मेरे भाइयों, एक बहन को हाथ में खुजली होता था, बहुत दवाई खाई, ठीक नहीं हुआ। प्रेज गॉड। ये महिला लोग क्या किए, मतलब ये जो महिला लोग जो मिलके प्रार्थना करते हैं, हमें उसमें हमें मेरे मेरे वाइफ जो है, हमें कुछ लोग मिलकर दुआ किया और वो काफी साल से जो जलन होता था वो हाथ को प्रभु ने ठीक कर दिया है। ताली बजा के यीशु महिमा करेंगे। Hallelujah, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. परमेश्वर प्रियजन, हमारे प्रोग्राम देखते हैं लोग कितने चंगाई को प्राप्त करते हैं। अभी बोलने की मुझे समय नहीं है, लेकिन मैं तुम्हें बोलता, मैं जिस दुनिया को इस्तेमाल करता, क्या वो दुनिया को आप इस्तेमाल करने इस रात में तैयार है क्या? अगर आप तैयार हैं, आपके घर, आपके मकान, आपके बेटे, आपके बेटी, सब लोग आशीर्वाद बन जाएंगे। कितने लोग तैयार है? अगर खड़ा हो जाए तैयार है तो, अगर आप तैयार होते खड़े हो जाए, प्रभु तुम्हारे घर में बहुत बड़ा काम करने वाला है। हालेलुया। उडामा शंखला दूराबा शंदला। सब लोग प्रार्थना करेंगे, सब लोग अन्य भाषा में प्रार्थना करेंगे, कुछ होने वाला है इधर। आज जो काम नहीं बन रहा काम बनने वाला है। सब लोग अन्य भाषा।